सबी बच्चों को मेरा नमोनमाहा संस्कृत की कलास सस्टह कक्छा सब्तम पाठह कत्री कारकम प्रतमा भिवक्ति है हम लोग बात करेंगे कि इसमें कत्री कारकम का प्रियोग कहां हुआ है प्रतमा भिवक्ति का प्रियोग कहां हुआ है कत्री सब्द का प्रियोग मैं आप लोगों से कल बता नहीं पाया था तो कत्री जो होती है करता इंदी में आप करता बोलेंगे संस्कृत में कत्री बोलते हैं करता जो होती हैं कारी को करने वाला कारी को शंपन करने वाला करता कहलाता है एक सांपल के रुपे में बताना चाओंगा यथा राम ने रावण को मारा राम हा रावण हा हस्तव्यम राम ने रावण को मारा तो राम जो है यहाँ पर क्या कर रहा है मारने का काम कर रहा है इसको रावण को तो कारी को संपन करने वाला कारी को करने वाला करता कहलाता है तो राम क्या है यहाँ पर करता जब भी आप वीडियो देखेंगे बुक्स उपन करेंगे वीडियो को देखते वे बुक्स को आप भी मन ही मन में पढ़ना इस्टार्ट करेंगी अच्छे से समझ माएगा चलिए देखते हैं थोड़ा मैं रियूजन के तौर पर बता रहा हूँ उसके बाद जहां पर हम लोकल बंद किये थे उसको स्टार्ट करेंगी यह पठतीस सह प्रणाव अस्ती यह जो पढ़ रहा है वह प्रणाव है प्रणाव अच्छाट्र अस्ती प्रणाव एक आदर्स चात्र है मैं आप लोकों रियूजन करा रहा हूँ इसलिए तोड़ा फास्ट निकलूँगा फास्ट चलूँगा सह अध्यनसिलः चात्र हस्ती वह एक अध्यनसिल चात्र है एक वचन का प्रियोग हुआ है प्रतमा अभी वगवित्ली का प्रियोग हुआ है इसमें सेकेंड प्रणाव आप देखेंगी या धावत हा तौम्रिग है युस्त हा याव दूतिया भीवक्ति है, दूई वचन है, धावतह, दड़ना, ये जो दड़ रहे हैं वो मृग है, दू मृग है तौव बनेवसतह, घासमचा खादतह, ये दोनों वन में रहते हैं और घास को खाते हैं तौव तिब्रम धावतह, तौव वे दोनों तिब्रम तेज धावतह, दड़ना, वे दोनों तेज दड़ते हैं ये तो अतिव सरलो जीव भवतह, ये तो ये दोनों अतिव सरल जीव हैं, बहुती सरल जीव होते हैं मैंने बताया इसके बाद नीचे पर अगराप आजिएगा ये ती ब्रिक्षा हसंती ये ती बहु वैचन का प्रियोग हुआ है क्योंकि यहापर बहुत सारे ब्रिक्ष है ये ती ब्रिक्षा हसंती ये सब ब्रिक्ष है ब्रिक्षा विसाला हसंती ब्रिक्षा बहुत ही बड़ विसाल मतलब होता है बड़ा बहुत ही बड़ा है ते घासम कास्टाणी फलानी चैयक चंटी वे हमें क्या देते हैं घास फल फूल भी देते हैं यक चंटी मतलब होता है देना इती छायाम अपी अक्छन्ती सदा परुपकारायच जिवन्ती वे छाया भी देते हैं और हमेशा परुपकार के हित के लिए होते हैं ऐसे परुपकार के लिए हित के लिए होते हैं वे सभी को छाओं देने के साथ भल भी देते हैं फूल भी देते हैं कास्ट भी देते हैं और छाओं भी देते हैं जब भी उनमें फल लगती है वो परुपकार का काम करता है सभी को बोलता है आओ मेरे फल को आप खाईए जुग जाता है अपने फल से और बोलता है खाने के लिए उसके बाद देखेंगे या पाठती सा प्रभास्ती यह जो पढ़ रही है वह प्रभा है प्रभा एका सिक्षिकास्ती प्रभा एक अध्यापिका है एक सिक्षिका है बोल गया है सा संस्कृतम पाठयती वह संस्कृत पढ़ाती है सा प्रति दिनम मिद्ध्यालें गच्छती पाठ्यती चा सा वहा प्रति दिन रोज मिद्ध्याले जाती है इस्कुल जाती है और पढ़ाती है चा मतलब और यहां से हम लोग कल खत्म किये थे पाठ्यको अजपुना हा नेस्ट जो बचा हुआ है इसको स्टार्ट करते हैं यह कुजता हा ती कोकिला इस्ता हा यहां जो कुक रही है यह जो कुक रही है यह मतलब होता है यहां कुजता हा मतलब होता है कुकना ती मतलब वी कोकिलह मतलब होता है कोयल इस्तह मतलब होता है ये जो कुक रही है वहा कोयल है कोकिले क्रिश्णवार्णे भवता है कोकिले कोयल को बोला गया है क्रिश्णवार्णे मतलब क्रिश्ण भगवान को अरण करते वे वो लगया है कि कृष्णवा बगवान सावले होते हैं काले होते हैं तो कोकीले क्या होते हैं काले होते हैं ते मधुमास्ते कुजतह मधुमास्ते मतलब होता है बसंद के समय वे बसंद के समय क्या करते हैं कुजते हैं ये ते मनोहरम कुजतह चीतमच आकरसतः येती वे कुजते समय बहुती मनोहर, बहुती सुन्दर महसुस होते हैं आपने भी दिखे होगा कोईल जब कुगती है तो उनकी जो आवाज होती हैं बहुती मीठी होती हैं चितम चा आकरसिता हा वे सब को आकरसित करते दिर हैं फिर से बता रहा हूं सुनिये ध्यान से ये जो कुकर हैं हैं वो कौन हैं कोयल हैं कोयल काले होते हैं वे बसंद के समय कुझते हैं इनकी जो बोली होती है बहुती मधूर होती है बहुती सुन्दर होती है वे सब के मन को आकर सीथ कर देती है नेस्ट पेजिस देखेंगे एताह कन्यासंती एताह कन्यासंती बोला गया है एता मतलब होता है त्रिती वचन का प्रियुग हो आया है यहां पर ये सब क्या है कन्या है लड़की है एता स्यामा रमा उमाचसंती ये सब स्यामा, रमा, च मतलब होता है और, और उमा है, संती मतलब होता है है, ता मतलब वह, क्रीडाम क्रीडन्ती हसंती च, क्रीडाम मतलब होता है खेलना, क्रीडन्ती मतलब खेलती वे, हसंती मतलब हस्ते हुए, वे खेल खेलते हैं और हसते हैं या पस्यती सा स्यामा हस्ती पस्यती मतलब होता है पास में या मतलब होता है वे वे जो पास में हैं वह कौन हैं? स्यामा है आप लोग भी देखेंगे पुस्तक में अपना संस्कीत की जो पुस्तक है सब के पास उपलबदर हैगा तो अच्छे से आप लोगो शमज माएगा तीन लड़किया वहाँ पर अपने अपने खिल खिल रही हैं और पास में जो खड़ी हुई हैं वहाँ स्यामा है फिर से एक बार बता रहूँगा ये सब लड़की हैं ये सब स्यामा, रमा, उमा है ये जो खिल खिल रहे हैं खिल खिलते भी क्या करते हैं लोग? हसते हैं और खिल खिलते हैं उनके जो पास में हैं वो कौन है? स्यामा है नेस्ट पैराग्राफ दिखेंगे एतत कमलम अस्ती एतत एक वचन का प्रियोग हुआ है क्योंकि यह वहाँ पर एकी फूल खिला हुआ है, एकी कमल खिला हुआ है, यह तद मतलब होता है यहा, कमल है, अस्ती मतलब होता है, संती मतलब होता है, भावता होते हैं, यदा मतलब होता है जब, तदा मतलब होता है तब, कुजनती, कुजना, यक्छनती, देना, यह सब मिन तो सब दार्थों को दिखिएगा, ये तद अतियु मनोहर मजती, यह सब बहुती मनोहर होते हैं, यह बहुती मनोहर होते हैं, कमलम जले भवती, सुगंदम चाधार्यती, कमल जल में होता है, और वह सुगंदेता है, यह कमल है, यह बहुती मनोहर है, कमल जल में होता है, और बहुत सुगंदेता है, नेस्ट परग्राफ दिखेंगे, यह बिजली के पंखेंगे, बिजली के पंखेंगे की बात बताई गई है, ते तिब्रम चलता हा, तापम चा हरता हा, ती मतलब होता है वह, तिब्रम मतलब होता है, तेज चलता हा मतलब होता है चलना, तापम मतलब गर्मी को, उस्मा को हर लेने जाला, चा मतलब होता है, और हरता हा मतलब होता है हरना, भी तेज चलते हैं और ताप को हरते हैं गर्मी को हरते हैं ये ते आधुनिके यंद्रह यस्ती यह जो है आधुनिक यंद्रह है आधुनिक मसीन है ते बिद्धुत सहायेन चलता है ते मतलब होता है वे सहायेन बिद्धुतेन बिद्धुत की सहता से चलने वाले को बदाए गया है वे बिद्धुत की वे बिजली के पंखे बिद्धुत की सहता से चलते हैं फिर से बता रहा हूँ यहाँ बिजली के पंखे हैं वे तेज चलते हैं और ताप को हडते हैं यह एक अधुनिक मसीन है वे बिजली के सहायता से चलते हैं नास्ट प्राग्राप दिखेंगे लास्ट प्राग्राप इतानी फलानी दान्रिमानी संती इतानी बहुवचन का प्रियोग होगा है जहाँ पर दो से अधिक सब्दों का प्रियोग होता है वहाँ पर बहुवचन का प्रियोग होता है यहां पर अनार के बारे में बताया गया है तो वहां पर दो से अधिक अनार होने के कारण बहुबचन सब्द कप्रिव हुआ है ये पहल सब अनार है ये सब फल क्या है अनार है दान्निमानी रसानी स्वास्त्य धरकानी चभवंती जो दान्निमानी होता है अनार को बुल गया है रस यानी मतलब होता है रस स्वास्त्य वर्धकानी स्वास्त को चभवती मतलब होता है अनार के जो रस होते हैं वे स्वास्त के लिए क्या होते हैं लाबदायक होते हैं यदा जनहा अस्तुत्ता भवती यदा मतलब बताया था जब जब लोग अस्वस्त होते हैं अस्वस्ता मतलब होता है बिमार जब लोग क्या होते हैं बिमार होते हैं जनहा मतलब होता है लोग जब लोग बिमार होते हैं तदा दान्डी मर्सम पत्यम भवती स्वास्तियम चरक्षन्ती तदा मतलब होता है तब दान्डी मर्सम अनार का रस पत्यम मतलब होता है लाबदायक भवती मतलब होते हैं स्वास्तियम मतलब होता है स्वास्त चरक्षन्ती मतलब होता है और रक्षती मतलब होता है रक्षा कर जब लोग बिमार होते हैं अनार करस क्या होता है बहुती लाबदायक होता है स्वस्त के लिए लाबदायक होता है तो मैंने आपको कर्तिकारकम प्रतमा विवक्ति के बारे में पुनहा रिजन के साथ में पुनहा मैं आपको बताया तो आप लोग वीडियो को दिखते भी अच इसको याद रखेगा बाई वेटा नेस्ट क्लासेस में मिलेंगी